हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपका यूट्यूब चैनल exam job hub में। तो आज की एक बहुत अच्छी वीडियो लेकर आए हूँ आपके लिए, जो है Indian Navy की तरफ से आई। तो सब कुछ बताऊंगा आपको इस वीडियो में कि क्या है इसकी एज लिमिट, क्या इसकी जो फॉर्म फिलअप डेट है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सब कुछ ए टू जेड जानकारी दूंगा आपको इसी वीडियो में। तो बने रहिए एंड तक इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके ऑल पे सेट कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की ये वीडियो होने वाली है navy S S R double A vacancy 2022 की, जो आउट हो चुकी है। इस वीडियो में आपको सबसे पहले इसकी जो मैं बात कर रहा हूँ इम्पोर्टेंट डेट्स की, तो इम्पोर्टेंट डेट्स की जानकारी जहाँ पे आपको देने वाला हूँ कि अप्लाई डेट, जो फॉर्म आप 29 मार्च से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं ऑनलाइन मोड से, और लास्ट डेट है 5/4/2022, यानी कि आपको सिर्फ एक हफ्ते का ही इसमें समय मिलेगा फॉर्म को फिलअप करने का। और जल्दी से ये फॉर्म आप फिलअप कीजिए जब भी इसका जो फॉर्म इनेबल होगा फॉर्म फिलअप करने के लिए। तो लास्ट डेट जहाँ पे इसकी जे 5/4/2022 है। एडमिट कार्ड इसके जो मई और जून में आ सकते हैं, तो इसमें आपके मई और जून में एग्ज़ाम हो सकता है। एप्लीकेशन फ़ीस की जहाँ पे मैं बात करूँ तो एप्लीकेशन फ़ीस जहाँ पे अभी तक जो आउट नहीं की, इसकी एप्लीकेशन फ़ीस भी ज़रूर होगी, मैं आपको जहाँ पे बता रहा हूँ। तो इसके लिए जो फर्दर जो न्यू नोटिफिकेशन आएगा उसमें इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस भी होगी, तो आपको फिर मैं बता दूंगा बाद में। आगे बात करते हैं एज लिमिट की। तो एज लिमिट की जहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि 1 अगस्त 2002 दो टू इकतीस जुलाई 2005 तक आपकी जो एज लिमिट होनी चाहिए, यानी कि आपका इन दोनों डेट्स के बीच आपका जन्म हुआ हो तो आप इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए एलिजिबल हो। अब बात करते हैं कि फॉर्म को कौन फिलअप कर सकता है। तो सबसे पहले उसकी जो फॉर्म को फिलअप करने वाली बात को बाद में करते हैं, और उससे पहले वैकेंसी की बात करें तो इसमें टोटल 2500 वैकेंसी है, यानी 2500 इसमें वैकेंसी है। सबसे पहले SSR यानी कि सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट्स रिक्रूट्स जो है टोटल 2000 इसकी वैकेंसी है, और डबल ए यानी कि आर्टिफिशियल जो अप्रेंटिस है उसकी जो 500 जहाँ पे वैकेंसी है टोटल। तो ये केवल मैन के लिए ये भर्ती होती है, इसमें गर्ल्स जो फॉर्म को फिलअप नहीं कर सकती। और इसके बाद अब एज लिमिट की बात, जो वैकेंसी डिटेल है उसके अब एलिजिबिलिटी की बात कर लें तो इसमें आप जहाँ पे चेक कर सकते हैं SSR के लिए आपने प्लस टू पास की होनी चाहिए, तो यानी कि जिस कैंडिडेट ने फिजिकल जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़ा हो, यानी कि साइंस ग्रुप पढ़ा हो प्लस टू में, वो उस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो अब आगे नीचे डब्ल्यू ए के फॉर्म के बात करें तो इसमें आपने प्लस टू की होनी चाहिए, पीसीएम विद आपके 60% मार्क्स होने चाहिए, फिजिक्स और केमिस्ट्री या फिर बायोलॉजी में आपके 60% मार्क्स होने चाहिए। तो फ्रेंड्स इन दोनों की बात करूं तो आपके अगर 70% मार्क्स हैं कुल मिला के आपकी प्लस टू में, तो आपका फॉर्म का जो एडमिट कार्ड है वो वापस आ सकता है। उसके नीचे आपके जो परसेंटेज है प्लस टू में तो आपका एडमिट कार्ड वो कई बार नहीं आता। तो जहाँ पे ये भी आपको ध्यान देने वाली बात मैंने जहाँ पे बता दी है। फिजिकल स्टैंडर्ड की बात करें तो हाइट जहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं है आर्मी के मुकाबले, जहाँ पे हाइट बहुत कम होती है। जे 157 सेंटीमीटर इसकी हाइट होती है और रनिंग डेढ़ किलोमीटर इन सेवन मिनट में आपको पास करनी होती है। बीस स्क्वाट्स यानी कि उठक बैठक, दस पुशअप, ये सिर्फ क्वालिफाई नेचर के होते हैं। इसमें फाइनल मार्क में जो फाइनल मेरिट में कोई जहाँ पे आपका जो नंबर या मार्क्स नहीं लगाए जाते। तो फॉर्म को ऑनलाइन मोड से आप जमा करवा सकते हैं। उससे पहले अगर आपको जहाँ पे मैं इसका आगे नोटिफिकेशन डाउनलोड करके बताऊंगा, उस पर भी जो जानकारी होगी आपको पूरा इसी नोटिफिकेशन में बताऊंगा। चलिए नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं। तो दोस्तों इसका जो नोटिफिकेशन है वो मैंने डाउनलोड कर लिया है। इसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके इसका जो नोटिफिकेशन को रीड कर सकते हैं। उसके बाद आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो इसमें सब कुछ आपको मैंने पहले ही बता दिया था, मेन मेन बातें, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज लिमिट। अभी पे एंड अलाउंस की बात करें तो इसमें सभी प्रकार के अलाउंस आपको दिए जाते हैं जो भी बनते हैं। इसमें अब जो सैलरी की बात करें इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर जो उनहत्तर हज़ार सौ तक इसकी जो सैलरी हो सकती है आपकी, जहाँ पे और प्रमोशन भी होती है इसमें सब कुछ, इंश्योरेंस कवर आपको सब कुछ मिलता है पचास लाख का, जहाँ पे सब कुछ लिखा है। तो इसके बाद सिलेक्शन क्राइटेरिया, सबसे पहले शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट किए जाएंगे, उसके बाद उनका एडमिट कार्ड आएगा, उसके बाद इनका जो जहाँ पे रिटन एग्जामिनेशन होगा डबल ए और एस एस आर का, ये अलग अलग होता है। अब ऑनलाइन होता है, पहले जे इसका जो एग्ज़ाम है ऑफलाइन होता था, जो मैंने भी इसका जो एग्ज़ाम एक दो बार दिया। लास्ट टाइम जो जब मैंने इसका एग्ज़ाम दिया था तो इसका एग्ज़ाम मैंने जो पास किया ऑफलाइन एग्ज़ाम था, और इसमें सब कुछ मेरा एक ही दिन में हो गया था एग्ज़ाम, इसका फिजिकल रिटन टेस्ट, उसका रिजल्ट सब कुछ। बट बाद में जो इसका जो फाइनल मेरिट बनती है वो थोड़े दिनों बाद जो बनेगी, इन्होंने जो डेट बताई थी, पर उसमें जो मेरा नाम नहीं आया था। तो इसलिए जहाँ पे बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मैंने आप बहुत फ्रेंड्स को देखा है इसमें अच्छे जो इसमें जॉब कर रहे हैं अभी तक। तो फ्रेंड्स इसके लिए अगर आप अप्लाई करें तो प्लीज़ थोड़ा सा इसमें जो पढ़ाई की तरफ थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है। अगर आपका जो रिटन एग्जामिनेशन क्लियर हो गया हो तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपको इस जॉब के लिए। और एग्ज़ाम की जहाँ पे बात करें तो वन आवर का जहाँ पे आपको टाइम मिलेगा एग्ज़ाम करने के लिए। फिजिकल फिटनेस भी होगा, जो सिर्फ क्वालिफाई नेचर का होगा, सबसे पहले आपको मैंने यही बताया था। और सैलरी जहाँ पे सॉरी जहाँ पे आपको मैं पोस्ट की बात करूँ तो पहले बहुत सारी कम पोस्ट आती थी इसमें, अब इसमें जो पोस्ट है वो फिक्स हो चुकी है कि इतनी पोस्ट आनी ही आनी है इसमें। तो मेडिकल स्टैंडर्ड भी आपका होगा, मेडिकल बहुत ज़्यादा ईजी होता है, इतना हार्ड भी नहीं होता इसमें। तो आपकी जो ट्रेनिंग होती है जो I N S Chilka में होती है लास्ट टाइम जब आपकी जो सिलेक्शन हो जाती है। तो गाइस ये सब कुछ जहाँ पे बताया गया है।
उसके बाद इसकी मेन मेन बातें जहाँ पे आपको और भी बता देता हूँ कि आपको सिर्फ ये Apply Online मोड से ही करना है। और जहाँ पे इसका जब इसका फॉर्म फिलअप होगा मैं आपको फॉर्म को फिलअप करके भी बता दूंगा कि कैसे फॉर्म को फिलअप करना है। उससे पहले अगर आपने कोई मेरे से कुछ पूछना है या आप कोई सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेरे को बता सकते हैं। तो कोई भी मेरे को कोई सजेशन या प्लीज़ क्वेश्चन कमेंट पूछना है तो मैं आपको इसका रिप्लाई जल्द ही कर दूंगा। तो फ्रेंड्स यही था जो न्यू जो वैकेंसी आई है डबल ए और एसएसआर की, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए जिन कैंडिडेट ने जो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़ा है प्लस टू में। तो यही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसके लिए अभी से तैयारी करना शुरू कर दें और अपनी जो स्ट्रॉन्गनेस है, जो अपने वीक है, जो आपके सब्जेक्ट उसको स्ट्रॉन्ग करना शुरू कर दें, ताकि आपके जो जब आपका एग्ज़ाम हो तब आप जो अच्छे से प्रिपेयर हो सकें एग्ज़ाम के लिए। तो इसमें एग्ज़ाम की जहाँ पे बात कर रहा हूँ कि एग्ज़ाम में आपको English, science, math and general awareness जहाँ पे आने वाली है एग्ज़ाम में। तो फ्रेंड्स इसी के साथ मैं ख़त्म करता हूँ इस वीडियो को। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करके ऑल पे सेट कर दीजिए। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।